नमस्कार दोस्तों चत्तीसगर की ताजा खबर में तो इस समय की बड़ी खबर सामने आई है। थेकेदार ने काम दिलाने के बहाने युवती से किया दुशकर्म। शादी का वादा कर तीन महीने तक शारीरिक संबद बनाया। अब बोला नहीं कर पाउंगा शादियें। गिरफटार, विलासपूर में युवती को काम दिलाने के बहाने उससे दोस्ती कर रेप करने वाले आरोपी युवक को पुलिस ने गिरफटार किया है। आरोपी युवक में उसके साथ शादी करने का वादा किया और तीन महीने तक शारीरिक संबंध बनाते रहा। बाद में युवती ने शादी के लिए दबाव बनाया तो युवक में शादी करने से मना कर दिया। उसकी हरकतों से तंगा कर युवती ने केस दर्च करा दिया। मामला सरकंडा थानाक शेत्र का है। टी आई फैजूल शाह ने बताया कि मूलता मुंगेली जिले की रहने वाली 28 वर्षिय यूवती तीन महीने पहले तिफ्राक शेत्र में आकर काम की तलाश कर रही थी। इस दोरान वो प्राइवेट जॉब कर रही थी। तभी उसकी मुला प्राकात तिफ्रा के शांतिनगर में रहने वाले थेकेदार नहरू साहू उर्फ नहरू 40 वर्ष से हुई। उसने यूवती से दोस्ती की और उसे काम दिलाने का जहासा दिया। इस बीच वो यूवती से बातचीत करता रहा। इसी दौरान बीते दिसंबर माह में वो यू प्रासा दिया और उसके साथ तीन महीने तक शारीरिक संबंध बनाते रहा। यूवती ने जब उसे शादी करने के लिए दबाव बनाना शुरू किया। तब यूवक ने पहले तालमटोल किया। फिर बाद में उसने शादी करने से मना कर दिया और अपने घर वालों की जी से शादी करने की बात कही। उसकी हरकतों को देखकर यूवती में थाने में शिकायत कर दी। पुलिस में आरोपी यूवक के खिलाफ केस दर्चकर उसे गिरफतार कर लिया है।